Hello everyone, welcome to my YouTube channel Mamta Maths Tutorial. और आज 11th क्लास में Lecture 48 है ये। हमने Exercise 1.1 का बेसिक जो डेफिनेशंस थी वो एग्जांपल्स थे पिछले लेक्चर में डिस्कस किए हैं। आज करेंगे हम Exercise 1.1 के फर्स्ट थ्री सम, पहले तीन सम करेंगे, ठीक है। फर्स्ट सम देखिए क्या है। Which of the following are sets, justify your answer. नीचे कुछ कलेक्शंस दी हुई हैं, आपने ये बताना है कि इनमें से कौन-कौन सी सेट हैं, कौन-कौन सी सेट नहीं है। देन आपने आंसर को जस्टिफाई भी करना है कि सेट हैं तो क्यों है और सेट नहीं है तो क्यों नहीं है। बात आती है सेट की। सेट क्या था बेटा? Set is a well defined collection of objects. चीजों की कलेक्शन, कलेक्शन भी कैसी हो, वेल डिफाइंड हो। वन बाय वन हम क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं और उसमें देखते हैं कि हमारी कलेक्शन वेल डिफाइंड है या नहीं है। फर्स्ट देखिए क्या है, the collection of all the months of a year beginning with letter J. Letter J से स्टार्ट होने वाले साल के महीनों के नाम, तो ये तो फिक्स ही है, क्या आएँगे, January, then June and then July. तो ये जो कलेक्शन है ये आपकी कैसी है, कलेक्शन वेल डिफाइंड है और ये आपका क्या आ जाएगा, सेट आ जाएगा, ठीक है। ये आपका क्या है, कलेक्शन क्या है, सेट की है, ठीक है। लिखना पड़ेगा ये लाइंस, और लिखेंगे कैसे वो आपको डिस्क्रिप्शन में जो नोट्स अवेलेबल हैं आप उनको फॉलो कीजिए, उसमें सारा पैटर्न्स है कि आपने अपने आंसर को जस्टिफाई कैसे करना है। सेकंड पार्ट देखिए, the collection of 10 most talented writers of India. Bharat के 10 सबसे ज्यादा प्रतिभा, प्रतिभाशाली लेखकों की कलेक्शन। अब वही बात आ जाती है, यहाँ पे जो वर्ड है मोस्ट टैलेंटेड राइटर्स, ये पर्सन टू पर्सन वेरी करेगा। किसी को टैलेंट किसी के लिखने की विधा में लिखता है, किसी को टैलेंट कोई कवि, कविता जो लिखता है मान लो उसमें लय ताल कैसी है वो वाला उसको लेखक ज्यादा वेल टैलेंटेड लगता है। तो most talented writers of India जो कलेक्शन आपकी पर्सन टू पर्सन चेंज होती रहे, किसी को कुछ किसी को कुछ, तो ये आपकी कलेक्शन वेल डिफाइंड नहीं मानी जाएगी, ठीक है। तो ये आपके पास सेट नहीं है। सेट देखने के लिए सीधा ही कलेक्शन को देखेंगे कि वो फिक्स है या फिर वो चेंज हो रही है। फिक्स है तो वो सेट है और चेंज हो रही है तो वो सेट नहीं है। थर्ड पार्ट देखिए क्या है, a team of 11 best cricketer batsman of the world. संसार के 11 सबसे बेस्ट क्रिकेट खेलने वाले खिलाड़ियों की कलेक्शन।
अगेन यहाँ पे 11 best cricketers, person to person change है, किसी को बॉलर्स ज्यादा है, किसी को, अ, बैट्समैन ज्यादा पसंद है, तो क्या आ जाएगा, बेस्ट क्रिकेट बैट्समैन। तो नजर में हर एक के अलग अलग हो गया, ये list person to person change हो सकती है। तो ये कलेक्शन आपकी कैसी है, वेल डिफाइंड नहीं है, तो ये आपके पास सेट भी नहीं है। फोर्थ देखिए, the collection of all boys in your class, आपकी क्लास के बॉयज का कलेक्शन, वो तो फिक्स ही है, हम बता सकते हैं क्लास में मान लो कितने लड़के हैं कितनी लड़कियाँ हैं, तो ये कलेक्शन आपके पास कैसी है, वेल डिफाइंड है। ठीक है, तो ये आपके पास क्या बन जाएगा, ये आपके पास सेट की कैटेगरी में आ जाएगा। फिफ्थ देखिए, the collection of natural numbers less than 100, 100 से छोटे सारे नेचुरल नंबर। अब हमें पता है कि हमारे नेचुरल नंबर क्या हैं, counting numbers, 1 2 3 4 5 up to unlimited, पता नहीं कहाँ तक हैं। तो इसने क्या कह दिया कि 100 से छोटे, तो साफ-साफ हमें पता है 1 से लेकर 99 तक, 1 से लेकर 99 तक के नंबर ये फिक्स हैं। किसी से भी पूछ लो 100 से नीचे तक गिनती यही आएगी, 1 से लेकर 99। तो पर्सन टू पर्सन चेंज नहीं हो रही है, तो ये कलेक्शन आपकी किस कलेक्शन में आ गई है, वेल डिफाइंड में आ गई है। और जैसे ही कलेक्शन वेल डिफाइंड हो जाती है वो क्या बन जाता है, सेट। तो ये आपके पास सेट आएगा। सिक्स देखिए, a collection of novels written by the writer Munshi Premchand. Munshi Premchand ji द्वारा लिखे गए उपन्यासों की कलेक्शन। अगेन ये तो फिक्स ही है, हमें पता है मुंशी प्रेमचंद जी ने कौन-कौन से उपन्यास लिखे हैं, यूँ तो है ही नहीं किसी और का लिखा हुआ मुंशी प्रेमचंद वाले में डाल देंगे, नहीं, तो ये तो फिक्स है, कलेक्शन वेल डिफाइंड है, हमें पता है कि मुंशी प्रेमचंद जी ने कौन-कौन से नॉवेल्स लिखे हैं, हम उनकी कलेक्शन इजीली कर सकते हैं। तो ये कलेक्शन आपके पास कैसी है, वेल डिफाइंड है, तो ये कहाँ आ गई है, ये आपका सेट बनेगी, ये कलेक्शन आपका सेट बनेगी। नेक्स्ट देखिए, the collection of all even integers. ठीक है, अब हमें पता है इंटीजर्स क्या होते हैं, जीरो और प्लस के भी और माइनस के भी, वो सारे पूर्णांक आते हैं आपके। इंटीजर की हिंदी क्या होती है, पूर्णांक। पूर्णांक क्या होते हैं, जीरो भी, 1 2 3 सारे प्लस के, माइनस वन माइनस टू माइनस three सारे माइनस के भी। तो हमने क्या कहा है, इवन इंटीजर्स जो 2 से भाग हो जाएँ, ये तो फिक्स ही है, क्या आएँगे, 2 4 6 8, माइनस दो माइनस चार माइनस छः माइनस आठ, ये सारे आपके पास क्या है, फिक्स्ड है। ये कलेक्शन कैसी है, वेल डिफाइंड है, तो ये आपके पास क्या बनेगा, सेट बनेगा। एट देखिए, the collection of questions in this chapter.
अभी ये चैप्टर कर रहे हैं, इसमें कितने क्वेश्चंस हैं आप किसी से भी पूछ लो, कोई भी गिन के बता देगा कितने क्वेश्चन है। यूं तो नहीं है कि मन मर्जी से ही कोई बता देगा, ये चीज फिक्स है, पर्सन टू पर्सन चेंज नहीं हो रही है। तो ये कलेक्शन आपकी कैसी आएगी, वेल डिफाइंड कलेक्शन है, तो ये आपके पास सेट बनेगा। ठीक है, और लास्ट क्या है, एक collection of most dangerous animals of the world, संसार के सबसे खतरनाक जानवरों का कलेक्शन। अब खतरनाक जानवर, इसकी कोई डेफिनेशन थोड़ी ना है कि कोई खतरनाक किससे, खतरनाक किसको बोलते हैं, जिससे आपको डर लगता है। किसी को मगरमच्छ से डर लगता है ज्यादा, किसी को ज्यादा शेर से लगता है, को मोस्ट वाली किसी को छिपकली से भी लगता है। तो person to person dangerous animal, ठीक है, ये जो लिस्ट है ये आपके पास क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी, पर्सन टू पर्सन वेरी करेगी। तो ये वेल डिफाइंड नहीं है, तो ये आपके पास सेट नहीं बनेगा, ये आपके पास सेट नहीं बनेगा। मैं इसको क्रॉस कर देती हूँ। तो सेट कौन कौन से हैं, फर्स्ट पार्ट सेट है, फोर्थ पार्ट सेट है, फिफ्थ, सिक्स, सेवंथ, एट्थ, ये सारे पार्ट्स आपके सेट्स हैं। रीजन आपने लिखने कैसे हैं वो आप नोट्स में देख लीजिएगा। ठीक है, अब बेटा डिस्कस करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन देखिए बेटा क्या है आपके, let A equal to A आपके पास सेट दे दिया जिसके एलिमेंट्स क्या हैं, 1 2 3 4 5 6 है। आपने जो फिलअप हैं इनमें इंसर्ट करना है ये दोनों। थोड़ा सा रिवाइज करते हैं, ये किसका सिंबल था, बिलोंग्स टू, और क्रॉस कर दें तो belongs to, does not belongs to. कोई एलिमेंट किसी सेट में है तो वो उससे बिलोंग करेगा, और कोई एलिमेंट किसी सेट में नहीं है तो वो नहीं बिलोंग करेगा। सीधा सा है। 5, क्या 5 इस सेट में है? 5 इस सेट में है, तो ये ए से बिलोंग करेगा। सेकंड देखिए 8, 8 इस सेट में है, नहीं है, तो ये ए से बिलोंग नहीं करेगा, नहीं के लिए इसको काट दीजिए। थर्ड देखिए 0, क्या 0 है? 0 भी ए सेट में बिलोंग नहीं करेगा। 4, क्या इस सेट में 4 है? यस 4 है, तो 4 ए से बिलोंग करेगा। फिफ्थ देखिए 2, क्या इस सेट में 2 है? हाँ है, तो 2 भी बिलोंग करेगा ए से। और सिक्स पार्ट 10, क्या ए वाले सेट में 10 है? 10 नहीं है, तो 10 ए से बिलोंग नहीं करेगा। ठीक है, सीधा सा है, अगर कोई एलिमेंट किसी सेट में है तो वो उससे बिलोंग करेगा, अदरवाइज बिलोंग नहीं करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन देखिए क्या है, write the following in roster form.
हमने सेट्स के रिप्रेजेंटेशन के दो तरीके पढ़े थे। फर्स्ट फॉर्म क्या थी? रोस्टर फॉर्म, जिसे हम टैबुलर फॉर्म भी बोलते थे, और सेकंड आपके पास क्या थी? Set builder form. Roster form में हमने क्या करना है? एलिमेंट्स की लिस्ट बनानी है, उन्हें कॉमा से सेपरेट करना है और विद इन करली ब्रैकेट्स डाल देना है। ठीक है, तो आपको ये दूसरी फॉर्म दी हुई है जिसमें प्रॉपर्टी दी होती है। कौन सी फॉर्म है? सेट बिल्डर फॉर्म। आपको रोस्टर में लेके जाना है। क्या है फर्स्ट देखिए, ए, ए सेट में x है, x is an integer, x integer है और माइनस थ्री और सेवन के बीच का है। अब हमें पता है इंटीजर क्या होते हैं, zero, one, two, three, four, five सारे प्लस के, minus one, minus two, minus three सारे प्लस के। तो वो वो इंटीजर लिख दीजिए जो माइनस थ्री और सेवन के बीच में आते हैं। यहाँ पे इक्वालिटी का साइन नहीं है तो हम माइनस थ्री भी नहीं लेंगे और हम सेवन भी नहीं लेंगे। तो ए सेट में क्या आएंगे, पहले तो हम एलिमेंट्स की लिस्ट बना लें। Minus two, minus one, zero, one, two, three, four, five, six, यही एलिमेंट आएंगे ना माइनस थ्री से लेकर सेवन के बीच में। आप नंबर लाइन पे इजीली देख लेना, यही आएंगे। हमारे पास एलिमेंट बन गए। हमने क्या किया, इनको कॉमा से सेपरेट किया और करली ब्रैकेट्स में डाल दिया, तो ये आपके पास कैसी फॉर्म आ गई है, रोस्टर फॉर्म। ठीक है, सेकंड पार्ट देखिए बी। बी में क्या है, एक्स है, x is a natural number. अब एक्स नेचुरल नंबर है यानी कि ये वन से स्टार्ट है, लेस देन सिक्स, बट छह से छोटा है, तो क्या आएगा आपके पास, बी सेट आपके पास क्या आएगा, पहले नेचुरल नंबर वो लिख दीजिए जो छह से छोटे हैं। कौन कौन से आएंगे, वन, टू, थ्री, फोर और फाइव। एलिमेंट्स मिल गए, इनको कॉमा से सेपरेट किया, विद इन करली ब्रैकेट्स डाला और ये बन गए हमारे पास रोस्टर फॉर्म। ठीक है, थर्ड पार्ट देखिए सी। सी में क्या है, एक्स ही है, x is a two digit natural number. अब नेचुरल नंबर है बट दो डिजिट का है, इकाई का अंक भी है, दहाई का भी है, वंस भी है और टेंस भी है। दो डिजिट का नेचुरल नंबर है और दो डिजिट का नेचुरल नंबर कैसे है कि sum of its digit is eight, अगर उन डिजिट्स को जोड़े तो आठ आए। तो कौन कौन से आएंगे, पहले हम लिस्ट बना लें। स्टार्टिंग से चलते हैं, क्या आएगा, सत्रह, दो डिजिट का नंबर है और अंकों को जोड़ते हैं तो क्या आ रहा है, आठ आ रहा है। नेक्स्ट क्या आएगा, ट्वेंटी सिक्स, दो और छह आठ। नेक्स्ट क्या आएगा, थर्टी फाइव। नेक्स्ट बनेगा आपके पास फोर्टी फोर। नेक्स्ट बनेगा आपके पास फिफ्टी थ्री। नेक्स्ट बनेगा सिक्सटी टू। नेक्स्ट सेवेंटी वन और ये आ गया आपके पास एट्टी। एट्टी भी तो आएगा, दो डिजिट का है और इनको जोड़ेंगे तो क्या आ रहा है? आठ। अब आप यहाँ पे जीरो आठ मत लिख देना, जीरो आठ आपका दो डिजिट का नहीं माना जाएगा, ठीक है। हमें हमारे अंक मिल गए हैं, हमने इनके बीच में कॉमा लगाया और इनको करली ब्रैकेट्स में रखा और ये हमारे पास क्या आ गई है, हमारे सीस वाले सेट की रोस्टर फॉर्म, ठीक है। हमने दो डिजिट के ऐसे नेचुरल नंबर्स लिखे हैं जिनके अंकों का जोड़ करें तो आपको आठ ही मिलेगा। नेक्स्ट देखिए D, X, X is a prime number, X prime number है, अभाज्य संख्या है, ऐसी संख्या है जो एक और खुद के अलावा किसी से भी भाग नहीं होती है। और which is the divisor of sixty, जो साठ को भाग करेगी। खुद तो एक और खुद के अलावा तो किसी से भाग नहीं होएगा, बट साठ को भाग करेगी, तो वो कहाँ से स्टार्ट होंगे आप देखो। प्राइम नंबर, सबसे छोटा प्राइम नंबर होता है बेटा हमारे पास दो, एक नहीं लेते हैं। एक ना तो हमारे पास भाज्य संख्या में आती है ना अभाज्य संख्या में आती है। One is not a prime number and also not a composite number, ठीक है। हम बात कर रहे थे क्या, प्राइम नंबर अभाज्य संख्या दो से स्टार्ट होती है। अब प्राइम नंबर देख लो जो किसी से भाग ना हो, एक और खुद के अलावा, बट साठ को भाग करते हैं, तो क्या आएगी दो, तीन, पांच, सात नहीं होएगा, सात नहीं होएगा, सात के बाद ग्यारह, ग्यारह भी नहीं होएगा, तेरह भी नहीं होएगा, पंद्रह भी, पंद्रह तो नहीं है आपके पास प्राइम नंबर, पंद्रह, और फिर बाकी तो ऐसा कोई बनता ही नहीं है शायद, हाँ बनता ही नहीं है, तो यही नंबर्स हो जाएंगे। हमें एलिमेंट्स मिल गए, कॉमा से सेपरेट किया, विद इन करली ब्रैकेट्स रखा, और ये आपके पास हमारे पास क्या आ गया, डी की रोस्टर फॉर्म। हमने प्राइम नंबर लिखने थे, हाँ ये प्राइम नंबर है, एक और खुद के अलावा किसी से भाग नहीं होते हैं, which is divisor of sixty, और ये तीनों ही नंबर साठ को डिवाइड करते हैं, ठीक है। ई देखिए, ई क्या है, the set of all letters in the word trigonometry. Trigonometry इस वर्ड में जो लेटर्स यूज हैं उनका सेट, उनकी रोस्टर फॉर्म लिखनी है। तो पहले तो एलिमेंट्स ले लो, टी है, आर है, आई है, जी है, ओ है, एन है, ओ तो दोबारा आ चुका, एम है, ई है, टी आ चुका, आर भी आ चुका और वाई भी आ चुका। हमने ये किया था कि जब हम सेट लिखते हैं रोस्टर फॉर्म में तो हम एलिमेंट्स को रिपीट नहीं करते हैं। लेटर्स मिल गए, कोमा से सेपरेट किया और विद इन करली ब्रैकेट्स डाला तो ये आपके पास आ गया जो set of all letters in word trigonometry वाले की रोस्टर फॉर्म आ गई है, ठीक है। सेम आपके पास क्या है, सिक्स पार्ट है एफ, इसमें क्या है, the set of all letters in the word better, इस वर्ड में जो लेटर्स हैं उनका सेट। अब लेटर्स कौन कौन से हैं, बी है, ई है, टी है, फिर टी, टी तो आ चुका, ई आ चुका, और क्या है आपके पास, आर है। एलिमेंट्स मिल गए, कॉमा से सेपरेट किया, करली ब्रैकेट्स में डाला और ये आ गई हमारे पास एफ की रोस्टर फॉर्म, ठीक है। सिंपल आपने पहले एलिमेंट्स को ढूंढना है। रोस्टर फॉर्म के लिए क्या करेंगे, जैसे ही एलिमेंट्स मिल जाएं उनको बीच में कॉमा से सेपरेट कीजिए और करली ब्रैकेट्स में एनक्लोज कर दीजिए, वो आपके पास आ जाएगी रोस्टर फॉर्म। होप कि आपको आज के लेक्चर के तीनों ही क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए होंगे। डिस्क्रिप्शन में कैसे आपको सोल्व करके लिखना है वो है नोट्स, वहां से ले लीजिएगा नोट्स। और आगे सिलेबस करने के लिए चैनल से जुड़े रहिए, इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.